Hello and welcome back to the channel. वापस हम लोग आ चुके हैं cities skylines to में। लास्ट वाले एपिसोड में हम लोगों ने यहाँ पे अपना जो डंप यार्ड था उसको यहाँ पे शिफ्ट किया था, एक कोल पावर प्लांट बनाया था और साथ ही अपने इंडस्ट्री को भी यहाँ पे भी शिफ्ट कर दिया हम लोगों ने। ठीक है, अभी स्नोफॉल हो रखा है तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि ना कुछ भी क्लियर तरीके से दिख नहीं रहा, सब कुछ एकदम प्लेन प्लेन सा हो रहा है। अपनी सिटी भी ढकी हुई है और साथ ही हम लोगों ने अपनी जो सिटी को ना थोड़ा बहुत यहाँ पे एक्सपेंड करना स्टार्ट किया था। और यहाँ पर मैंने ये क्या बना रखे हैं, मैं मेरे को खुद ही नहीं <laughs> मुझे खुद ही नहीं ओ ओके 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 तो ये हमारा थोड़ा बहुत कमर्शियल जोन है। ठीक है, तो मुझे वही सोचा कि मैंने यार अलग टाइप के घर क्यों दिख रहे हैं, तो ये कमर्शियल जोन है और ये अगर मैं बीच में बना देता तो ज्यादा बेटर रहता शायद, बट इतना भी चलेगा। यहाँ से हमारे जो सिटीजन है उसको एक्सेस कर सकते हैं। अभी हमारी डिमांड वापस से बढ़ रही है तो फटाफट से ना पहले एक काम करते हैं, थोड़े बहुत ये वाले घर हम लोग यहाँ पर बना लेते हैं। इधर पे मैं यहाँ पर ना सिमिलर स्टाइल का घर बना रहा हूँ अभी, देखते हैं कि अच्छा लगेगा कैसा लगेगा, उसके बाद हम लोग बाद में इनको देखेंगे। उसके अलावा मुझे एक और जो इंपॉर्टेंट काम करना था, मुझे नहीं पता कि हमारे पास रोड कौन कौन सी है, तो यहाँ पर हमारे पास ये ऑप्शन है, इससे हम लोग रोड में ट्री लगा सकते हैं। ऑलराइट, एक बार ट्राई करके देखता हूँ, मुझे नहीं पता कि कहाँ पे ट्री लगने वाला है। स्नैपिंग वगैरह कुछ है नहीं ना इसमें, मुझे लग रहा है कि सेंटर में तो नहीं होगा, ये दोनों साइड में है, तो हम लोग दोनों साइड में, अब यहाँ पर तो लगने के है नहीं ट्री क्योंकि वो नीचे वो है, तो यहाँ पे और यहाँ पे, ठीक है। I think हाँ हम लोग सेंटर में इसमें नहीं लगा पाएंगे क्योंकि सेंटर में इसमें डिवाइडर नहीं है। ठीक है, कोई बात नहीं, हम लोग अभी साइड वाइड में लगा लेते हैं। अब एक बार चेक करके आता हूँ। अभी बहुत ना ब्लैक एंड व्हाइट बहुत फेडेड सी अपनी सिटी लग रही है, तो ट्री तो लग रखे हैं ना, हम लोग इसमें और भी ट्री लगा सकते हैं क्या? एक बार मैं चेक कर रहा हूँ, यहाँ से हम लोग ट्री ट्राई कर रहे हैं। सेंटर में लगाने का ऑप्शन आ रहा है, नहीं नहीं ओवरलैपिंग आ रहा है ना, नहीं लगा सकते हम लोग। तो आज हम लोग क्या करने वाले हैं, आज हम लोग देखो हम लोगों ने लास्ट वाले एपिसोड में क्या करा था, मैं अगर आपको एक बार बजट दिखा तो सबसे पहले हम लोग कितना डेफिसिट में जा रहे हैं, हम लोग माइनस में चल रहे हैं, माइनस चार ऑलमोस्ट पांच हजार डॉलर पर आवर हम लोग माइनस में जा रहे हैं। हमको इसको पॉजिटिव में करना है, ठीक है, तो इस चीज पर आप ध्यान देना, मैं स्टार्ट करूंगा। तो रिवेन्यू हमारा जितना हम लोग अर्न कर रहे हैं उससे ज्यादा हम लोग खर्च कर दे रहे हैं क्योंकि खर्च हो रहा है। तो सबसे पहले हम लोग टैक्स वगैरह बढ़ा सकते हैं I think, या फिर कम कर सकते हैं। अभी मैं इसको इतना ज्यादा छेड़ नहीं रहा हूँ। मैं ना सबसे पहले ये देख रहा हूँ कि वाटर एंड सीवेज वाला हमारा मेंटेनेंस बहुत ज़्यादा जा रही है इसकी, तो क्या हम इसका बजट थोड़ा सा कम कर लें वाटर एंड सीवेज का। अगर मैं थोड़ा इसको अस्सी परसेंट तक करता हूँ और अगर यहाँ पे चेक करता हूँ मैं वाटर एंड सीवेज का, तो हाँ अभी हम लोगों ने काफ़ी कर कम कर लिया है। बल्कि मुझे लगता है कि यार वाटर और सीवेज में ना हम लोग काफ़ी कम कर सकते हैं। एक बार मैं और कम इसको करने वाला हूँ वाटर एंड सीवेज में fifty percent sixty percent efficiency पर अगर ये चलते हैं तो हम लोग अभी इसको वापस से देखते हैं। हम्म अभी भी काफ़ी सही है ना, अब चलेगा। मतलब हम लोग बहुत खर्च कर रहे थे। और गार्बेज का एक बार मेरे को देखना है कि गार्बेज का क्या चल रहा है। गार्बेज हम लोग बना रहे हैं उन्नीस टन पर मंथ और कैपेसिटी है छः सौ तिरानवे। तो गार्बेज में भी हम लोग अपना एफिशिएंसी थोड़ी सी कम कर सकते हैं। सर्विसेज में यहाँ पे हम लोग गार्बेज मैनेजमेंट, इसको भी हम लोग I think seventy percent पर लेके आ सकते हैं। वाटर एंड सीवेज को हम लोग फिफ्टी परसेंट पर I think लेके आ सकते हैं। तो हमारी मेंटेनेंस कॉस्ट बहुत कम हो गई और हम लोग थोड़ा सा भी देखो माइनस तीन हज़ार नौ सौ, हम लोगों ने ऑलमोस्ट हज़ार डॉलर कम कर लिए, तो बहुत सही चीज़ है। और एक बार देख लेते हैं कि सब कुछ प्रॉपर चल रहा है। गार्बेज का अगर देखें तो सिक्स, इसकी जो कैपेसिटी है अभी छः सौ तिरानवे टन है स्टोर्ड, इतना है प्रोसेसिंग पर टन, ठीक है, अभी कोई इशू नहीं है ना I think, हाँ ऑलराइट। तो अभी हमको जो बनाना है जियोथर्मल पावर प्लांट, में सोच रहा हूँ कि आज हम लोग बनाएं, उससे भी हम लोग और ज़्यादा बिजली पैदा कर सकते हैं और उस बिजली को हम लोग यहाँ से एक्सपोर्ट कर सकते हैं। अभी फोकस रहेगा एक्सपोर्ट का, फार्मिंग वगैरह भी हम लोग कर सकते हैं, बट मैं अभी फार्मिंग में फार्मिंग पर नहीं जा रहा हूँ। अभी धीरे धीरे करके हम लोग इन चीज़ों को छोटे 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 करके हम लोग स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे। तो फिलहाल अगर मैं यहाँ पर देखूँ, हम लोग अभी कितना एक्सपोर्ट कर रहे हैं, ट्रेड हम लोग एक्सपोर्ट कर रहे हैं अभी, एक सेकंड यहाँ पर दिख जाएगा हमको शायद, यहाँ पे प्रोडक्शन में अगर हम लोग जाएँ, नहीं सर्विसेज में अगर हम लोग जाएँ तो वाटर हम लोग एक्सपोर्ट कर रहे हैं, सॉरी इलेक्ट्रिसिटी हम लोग दो हज़ार बाईस सौ डॉलर का एक्सपोर्ट कर रहे हैं पर मंथ का। हम नहीं एक्सपोर्ट का बिजनेस हमारा ये है I think, ओ बत्तीस हज़ार डॉलर इतना होगा एक्सपोर्ट का। फीस वगैरह ये सब शायद हम मेरे को लग रहा है, हाँ ये हमारा एक्सपोर्ट का ही है पूरा का पूरा। ठीक है, एक बार वाटर में देखता हूँ फीस वगैरह यहाँ पर भी मेरे को लग रहा है कि यही शायद हमारा होगा रेवेन्यू, मेरे को क्लियर नहीं समझ में नहीं आ रहा है, बट एक्सपेंसेस भी हमारे बहुत ज़्यादा है उसमें, eighty two thousand per month का हमारा इसका एक्सपेंस जा रहा है। तो अभी देखो हम लोग अगर जियोथर्मल पावर प्लांट बनाते हैं तो उसके लिए कंडीशन तो सबसे पहले ये है कि ग्राउंड वाटर होना चाहिए, जो कि हम लोग यहाँ से देख सकते हैं। तो हम लोग उसको यहाँ पर बना सकते हैं और उससे थोड़ा बहुत पोल्यूशन वगैरह होगा, एक बार उसको हम लोग देखते हैं यहाँ से। तो अगर हम लोग देखें जियोथर्मल पावर प्लांट यहाँ पे, हम्म तो इससे हम लोग जो अंडरग्राउंड हीट होती है ना उसको हम लोग इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट कर सकते हैं और उसके बाद से हम लोग थोड़ा बहुत एयर पोल्यूशन और नॉइज पोल्यूशन होगा, बट हम लोग इसको कर सकते हैं, बेयर कर सकते हैं इतना, है ना। ये भी सोलर पावर प्लांट भी हम लोग बना सकते हैं, अभी अनलॉक नहीं हुआ है, but can be upgraded with an additional turbine, a more efficient power generation process and high voltage substations. तो नॉइज पोल्यूशन मीडियम है इससे, एयर पोल्यूशन मीडियम है, ग्राउंड पोल्यूशन मीडियम है, तो कोई फर्क उतना ज़्यादा पड़ने वाला है नहीं क्योंकि हम लोग इसको दूर बनाने वाले हैं। और इसको मैं थोड़ा सा ऐसे रोटेट करके मैं चाहता हूँ कि ना सब चीज़ एकदम पैरेलल ना हो, मतलब ऐसा ना लगे कि यार बिल्कुल रख के सिटी बनाई है, थोड़ा सा नेचुरल वाली फील आए। I think ये सही रहेगा ना यहाँ पे। ऑलराइट, तो हम लोगों ने बना तो लिया है। जो स्नोफॉल हो रहा है ना उसकी वजह से मेरे को इतना गंदा लग रहा है ना, मतलब मुझे चीज़ें दिख नहीं रही प्रॉपर तरीके से। तो हम लोग एक रोड यहाँ से ये वाली रोड लेके जा सकते हैं, या फिर हम लोग बड़ी रोड भी लेके जा सकते हैं, बट मैं सोच रहा हूँ कि ये वाली रोड लेके चलें हम लोग यहाँ से। ऑलराइट, तो यहाँ से हम लोगों ने एक रोड यहाँ पे ऐड कर दी जहाँ से गाड़ियाँ जाना स्टार्ट होंगी और यहाँ पे ये सब होगा। फिलहाल हमको टावर वगैरह ऐड करना है और ये टावर हम लोग या तो यहाँ से डायरेक्ट लेके जाके ना, एक काम ये कर सकते हैं हम लोग कि यहाँ से हम लोग ये टावर लेके जाएँ ये वाले, और इसको अगर हम लोग अंडरग्राउंड लेके चलें, उसके बाद हम लोग यहाँ से कनेक्शन वैसे हम अंडरग्राउंड ना होके हम लोग ऊपर से भी ऐड कर सकते हैं। ट्राई करता हूँ ऊपर से एक बार ऐड करने की, तो हमको पहले यहाँ से कनेक्शन ऐड करना है। ऑलराइट, तो मैं शायद अंडरग्राउंड नहीं हूँ ना <laughs> मुझे नहीं पता।
ऑलराइट, तो ये हमारा कनेक्शन हो चुका है, ठीक है। अभी मैं इसको फिलहाल बंद कर रहा हूँ और एक बार हम लोग चेक करते हैं कि हम लोग अभी कितनी इलेक्ट्रिसिटी एक्सपोर्ट कर रहे हैं। तो यहाँ पर हमारी इलेक्ट्रिसिटी का दिखाएगा, तो हम लोग अभी जो एक्सपोर्ट कर, ओ एक सेकेंड, रिफ्रेश हो गए, मैंने तो बंद कर दिया ना उसको इतना हम नहीं नहीं चलो चलो ठीक है, रन करने देते हैं अभी थोड़ी देर उसको रन करके देखते हैं, उसके बाद देखते हैं। अभी शायद रन होगा भी नहीं। वो सत्रह ही ओह शिट, सत्रह एम्प्लॉय यहाँ पे काम करना स्टार्ट भी कर चुके हैं, तो एकदम गोली की स्पीड से चल रहा है। हम लोग इसमें अपग्रेड करके allow the power plant to use lower geothermal temperature which increases power output. तो हम लोग और डीपर जाके और ज़्यादा जो वहाँ का टेम्परेचर होगा ना उससे और ज़्यादा एफिशिएंसी से, मतलब ज़्यादा एफिशिएंसी होगी उसकी, क्योंकि जितना नीचे जा, जाएंगे उतना और ज़्यादा गर्म होगा वहाँ पे, ठीक है, अंडरग्राउंड। तो ये हम लोग अपग्रेड कर सकते हैं। इसकी मेंटेनेंस कॉस्ट यार यही तो है, अपकीप पर मंथ का सेवेंटी फाइव थाउजेंड डॉलर। तो थोड़ी देर ना एक काम करते हैं, सिटी को अपना थोड़ा फास्ट रन करके देखते हैं, सिमुलेट करके देखते हैं, उसके बाद देखते हैं कि हम लोग क्या कुछ चीज़ें में फ़र्क आ रखा है या फिर कुछ हो रहा है इंप्रूवमेंट। और बाकी हमारा पार्क वार्क तो बहुत अच्छा है यहाँ पे। और अब हम लोग देखते हैं कि कुछ और, तो मेरे को ना यहाँ पर टाइल्स कुछ बाई करनी है, जो कि हम लोग यहाँ से एक आउटसाइड कनेक्शन हमको बनाना है। फिर हम लोग यहाँ से आउटसाइड कनेक्शन के लिए हमको I think पूरा जाना पड़ेगा ताकि हम लोग पानी भी एक्सपोर्ट कर पाएँ। बट मुझे ना प्रॉपर कनेक्शन मिल नहीं पा रहा। अगर हम लोग इस साइड से जाएँ तो ये बहुत लंबा पड़ जाएगा। हम लोग के पास ना ये वाला एक ऑप्शन है जो कि आ, हमको, क्योंकि यहाँ पर भी इसको भी बाई करना है, बाई कर ली मैंने। तो हम लोग ये जो हाईवे है इसको कंटिन्यू कर सकते हैं यहाँ से आगे लेके जाना। और एक काम ये कर सकते हैं कि यहाँ पर हम लोग बना सकते हैं एक छोटा वाला ये I think. और अब अगर हम लोग यहाँ से ये वाली हाईवे को कंटिन्यू करें आगे लेके जाना, थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है, इनवैलिड शेप दिखा रहा है मुझे। हाँ, हम लोग एक काम ये कर सकते हैं ना, एक बार मैं पॉज कर रहा हूँ, हम लोग इसको ब्रेक कर सकते हैं और ये जो मैंने लगा रखा है उसको मैं हटाऊँ अगर यहाँ से जल्दी से। ऑलराइट, अब अगर हम लोग यहाँ से अब रोड लेके जाएँ जो कि है ये वाली, और इसको हम लोग हम लोग ना यहाँ तक तो ऑलरेडी I think road लेके आ रखे हैं ना, तो हम लोग उसको वैसे ही कनेक्ट रहने दे सकते हैं। I think मुझे ऐसा लग रहा है इसको हम लोग ऐसे ही कनेक्ट रहने दे सकते हैं। हाँ, इसको हम लोग ऐसे ही कनेक्ट रहने दे रहे हैं। ये रोड इतनी पतली कैसे हो गई? मैं कौन सी रोड लेके गया था यहाँ पे? ये वाली रोड लेके गया था क्या? नहीं, मैं तो यही लेके गया था। ओ ओके, इसकी वजह से रोड मेरे को थोड़ी सी अलग लग रही थी। मैं वही सोचूं कि रोड मेरे को थोड़ी अलग सी क्यों लग रही है, तो वो उसकी वजह से थी। तो कोई बात नहीं। यहाँ से हम लोग इस वाली रोड को लेके जा सकते हैं, या फिर हम लोग यहाँ से एक हाईवे निकाल सकते हैं उधर को। हम लोग इसको हाईवे में कन्वर्ट कर सकते हैं और यहाँ कहीं से निकाल के लेके जा सकते हैं। थोड़ा सा दिक्कत तो देखो हो रही है यहाँ की चीज़ों को देख के। अभी हम लोग माइनस नौ हज़ार साढ़े नौ हज़ार चल रहे हैं। अच्छा करने निकले थे <laughs> लेकिन और ख़राब हो गया हमारे साथ। मुझे लगा अब तो इसके बाद पक्का हम लोग पॉजिटिव में जाएंगे, लेकिन नहीं, और गलत हो गया। तो यहाँ कहीं से हम लोग एक रोड निकालते हैं। ये वाली रोड लेके चल रहा हूँ मैं यहाँ से। I think सही रहेगा ना, I think यहाँ से। हाँ, तो यहाँ से ओवरलैप कर रहा है ना, मुझे यहाँ से लेके जाना होगा इसको I think ऐसे। ऑलराइट, उसके बाद अगर हम लोग इसको आगे कंटिन्यू करते हैं, हाँ हाँ आ रही है गाड़ियाँ, आ रही है गाड़ियाँ। तो यहाँ से ना गाड़ियाँ आनी स्टार्ट हो चुकी है। रोड थोड़ी बहुत ऊंचे नीचे हो रखी है, बट इतना चलेगा, रोड तो सीधी होती भी नहीं है ना। तो इसको हम लोग बाद में फिक्स करेंगे जब हम लोग यहाँ से लेके जाएंगे। अब मुझे देखना है यहाँ पर वाटर का, आ, तो पाइप हमारा यहाँ से जा रहा है और बिजली हमारी यहाँ से जा रही है। तो हमारा एक सेकंड, यहाँ पर हमारा पाइप कनेक्शन है ना, तो अभी हम लोग पानी भी इम्पो एक्सपोर्ट कर रहे होंगे। ये देखो माइनस नौ हज़ार, यार ज़्यादा हुआ नहीं शायद। एक सेकंड, क्यों, कैसे हम लोग पैसे कमा सकते हैं? हम लोग पैसे, अब मुझे बजट यहाँ पर बढ़ाना पड़ेगा, हंड्रेड परसेंट इसको मैं कर रहा हूँ। एक सेकंड, अगर मैं देखूँ तो अभी हम लोग एक्सपेंस एक्सपोर्ट बिल्कुल भी नहीं कर रहे हैं। थोड़ी देर सिटी को रन करने देता हूँ, उसके बाद हम लोग देखते हैं। हम लोग इसी के थ्रू यहाँ से कनेक्शन ले जाके इलेक्ट्रिसिटी अगर डायरेक्ट यहाँ से एक्सपोर्ट करें तो क्या कुछ फ़ायदा होगा पता नहीं, बट फिलहाल हम लोग और माइनस में चल रहे हैं, क्यों लेकिन ये देखना पड़ेगा। सर्विसेज में अगर देखें हम लोग water sewage access service via outside connection, एक सेकंड, हमारे पास है कितना पानी, एक बार हम लोग पानी पंप कितना कर रहे हैं एक बार ये तो देखूं। हम लोग कंजम्पशन हमारा है इकतीस हज़ार cubic metre I think per month, और आउटपुट इतना हमारा है। तो हम लोग एक्सपोर्ट नहीं कर रहे हैं क्या? सीवेज एक्सपोर्ट भी नहीं हो रहा हमारा, और ना ही हमारा वाटर ट्रेड। मेरे को लग रहा है शायद थोड़ी देर में ही चीज़ें फिक्स हो जाएंगी, है ना। अभी हम लोग इसको चलने देते हैं। और यहाँ पर प्रॉब्लम आ रही अबेंडेंट, एक सेकंड, मुझे लग रहा है यहाँ पे ना लोग हाई रेंट का प्रॉब्लम चल रहा था, तो हमको यहाँ के कुछ एरियाज डेवलप करने होंगे जिसमें कि आ, कौन सी डिमांड बढ़ रही है, डिमांड बढ़ रही है वही वाले घरों की। तो हम लोग रो हाउसिंग कह रहे हैं यहाँ पे, या फिर हम लोग ये वाले घर ही बनाए यहाँ पे। I think मुझे लगता है यही वाले घर बना लेने चाहिए अभी यहाँ पे, है ना, जितने भी हैं। ठीक है, शायद थोड़ा सा ये जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। और एक्सपोर्ट वगैरह का हम लोग देखते हैं क्योंकि यार वो बहुत इंपॉर्टेंट है। और अभी हम लोग कितना यहाँ से पानी ले रहे हैं, कितना वो कर रहे हैं अपकीप वगैरह। मेरे को लग रहा है यार हम लोग कुछ तो गड़बड़ कर रहे हैं, क्योंकि इतना बड़ा वो प्लांट बनाने के बाद भी हम लोग और ज़्यादा माइनस में चले गए। तो क्या वो सही ऑप्शन था या नहीं था वो भी मेरे को देखना होगा। मैं मैं बहुत बड़ी बेवकूफ़ी कर रहा हूँ शायद, जहाँ तक मेरे को याद है। देखो हमको अगर इसको हम लोग हम लोगों ने ये बना रखा है कोल पावर प्लांट, ठीक है, इसकी जो बिजली है वो हमारी सिटी में ही जा रही है और जो बच रही है वो बस यहाँ पे इकट्ठा हो रही है और कुछ नहीं। तो उसको हमको बाहर भेजने के लिए इससे कनेक्ट करना होगा और मैंने वो नहीं कर रखा। अब मुझे ये भी कनेक्ट करना होगा और मुझे ऐसा लग रहा है ना कि शायद मैंने इसको बना के तो गड़बड़ करी है। इसको मैं एक बार के लिए यहाँ से रिलोकेट करके मैं फिलहाल टेम्परेरी यहाँ पर डाल रहा हूँ। मुझे ऐसा लग रहा है कि इसकी शायद हमको ज़रूरत नहीं थी, तो हमको ना ये वाले पाइप वायर, वायर चाहिए, पाइप कह रहा हूँ मैं। एक बार मैं इसको यहाँ से डिलीट कर रहा हूँ, इसको डिलीट कर रहा हूँ, इसको डिलीट कर रहा हूँ और इसको डिलीट कर रहा हूँ, ठीक है। अब हम लोग अभी अगर हम लोग देखें तो हम लोग माइनस बाईस सौ दस बाईस सौ बीस डॉलर पर घंटे के वो हो रहा है। एक बार मैं एक्सपोर्ट दिखा देता हूँ कि हम लोग कितना एक्सपोर्ट कर रहे हैं। हम लोग अभी पानी एक्सपोर्ट कर रहे हैं यहाँ से नौ हज़ार, ऑलमोस्ट दस हज़ार डॉलर का पानी एक्सपोर्ट कर रहे हैं, ठीक है। उसके अलावा अगर हम लोग इलेक्ट्रिसिटी देखें तो हम लोग चार लाख ग्यारह हजार डॉलर की इलेक्ट्रिसिटी एक्सपोर्ट कर रहे हैं हम लोग। अब अगर इसको हम लोग बढ़ा दें यहाँ से, मतलब अगर हम लोग ये जो मैंने यहाँ पर बना रखा है ना कोल पावर प्लांट, इसको अगर हम लोग यहाँ से कनेक्शन इसका मैं बढ़ा देता हूँ। एक बार मैं फटाफट से ना इसको कनेक्शन करता हूँ आउटसाइड में। मुझे ऐसा लग रहा है कि यार ये इससे ही कनेक्ट होना चाहिए, क्योंकि वही है, वरना बहुत बड़ी दिक्कत हो सकती है। तो इसको हमको यहाँ से कनेक्ट करना है किसी तरीके से यहाँ पे। हाँ, अब अगर हम लोग देखें हमारा, एक सेकेंड, इसको अगर हम लोग बंद कर लें तो ये इश्यू आना नहीं चाहिए ना इसमें। तो अभी हमारा ये चल रहा है I think, है ना, आ, चल रहा है। हम लोग इसमें कितना कोल आ, कितना बाईस मेगावाट वाटर हम लोग इस आ, बिजली हम लोग यहाँ से बना रहे हैं। अब अगर हम लोग देखें थोड़ा ज़्यादा आ रहा है एक्सपेंस, लेकिन मुझे लगता है कि थोड़ा सा वेट करने पर हमको ना पता चल जाएगा कि हम लोग गलत कर रहे थे या सही कर रहे थे। अभी तो तीन लाख चौरानवे हज़ार डॉलर दिखा रहा है, कम हो गया पहले से, बट मुझे लग रहा है कि शायद थोड़ी देर में फिक्स हो जाएगा। थोड़ी देर वेट करके ही हमको पता चलेगा, इसीलिए मैं इस बिल्डिंग को अभी ना तोड़ नहीं रहा हूँ। अब मुझे ये कंफर्म नहीं है कि इसका हम इसकी हमको ज़रूरत है भी या नहीं है, तो क्योंकि हम लोग इससे ना डायरेक्ट शायद इलेक्ट्रिसिटी हम लोग इससे बाहर भेज पा रहे हैं, है ना, मुझे ऐसा लग रहा है। हमको थोड़ी देर और वेट करना पड़ेगा। अभी हम लोग छब्बीस सौ साठ dollar per month per hour का चल रहा है, तो मेरे को थोड़ा सा टाइम लग रहा है इसको एडजस्ट होने में और अपडेट होने में। उसके बाद से शायद हमको यहाँ पर देखने को मिलेगा अगर ज़्यादा होगा तो। ठीक है, देखते हैं थोड़ी देर वेट करके। और बाकी कुछ कुछ चीज़ों में हम लोग अभी थोड़ी सी ना कंजूसी कर सकते हैं, आ, मतलब हम लोग टैक्स सर्विसेज की जो कैपेबिलिटी है उसको थोड़ा सा कम कर सकते हैं। हेल्थ केयर का तो मुझे लगता है कि छोड़ देना चाहिए। गार्बेज हम लोग और सिक्सटी परसेंट पर लेके आ सकते हैं। एजुकेशन में हम लोग थोड़ा सा कम कर सकते हैं, I think seventy percent. Fire wire में भी हम लोग थोड़ा सा कम कर सकते हैं। हमको ना पॉजिटिव में जाना है किसी भी हाल में, लेकिन ऐसा भी नहीं कि हम लोग किसी चीज़ से कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हैं। हम लोग बस वो चीज़ कर रहे हैं जो चीज़ हम लोग ऑलरेडी ज़्यादा बना रहे हैं और उसका यूज़ कम हो रहा है। जैसे कि एजुकेशन में अगर हम लोग देखें तो ठीक ठाक चल रहा है, अभी भी कोई इशू नहीं है यहाँ पे। दो बार student capacity of school और the number of, ठीक है, मुझे लग रहा है कि सब कुछ सही चल रहा है। अनएजुकेटेड लोग हैं हमारे पास, लेकिन अनएजुकेटेड लोगों की यहाँ पे ज़रूरत भी है। हम्म तो ये हो चुका है। मुझे लगता है कि हमको ना यहाँ पे, मैंने ना कल एक वो बनाया था, टावर लगाया था मैंने ये, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि इसको मुझे यहाँ से ना रिलोकेट करना चाहिए और मुझे इसको लगाना चाहिए यहाँ कहीं पर, ताकि हमारी जो सिटी हो ना ऐसे कहीं पर, यहाँ पे देख रहे हो अभी पूरा एरिया इससे हो रहा है। ठीक है, अब यहाँ पर रोड लेके आनी, रोड की साइड में बनानी है क्या ये? तो हम इसको रिलोकेट करते हैं और कहीं पर रोड की साइड में इसको बना देते हैं। ये हमारा क्या चीज़ है, I think इसके बगल में हम इसको बना देते हैं। तो अब अगर हम लोग देखें इंटरनेट का, तो इंटरनेट का अभी हमारा पूरी सिटी ऑलमोस्ट हमारी जो पूरी की पूरी सिटी है वो यूज़ कर पा रही। अब मुझे ये नहीं पता कि यहाँ पे इन लोगों को भी इंटरनेट का प्रॉब्लम है क्या, मुझे <laughs> पता नहीं, इसको छोड़ते हैं। हमारे पास ना यहाँ पे एक पोस्ट ये है, हमको इसको भी अगर यूज़ करना है, बट यार ये कितना एरिया को सर्व करेगा, I think ये इतना इतने एरिया को सर्व करेगा ना, तो हम लोग ये पोस्ट ऑफिस भी बना सकते हैं। ओ तो ये हमको रोड साइड में बनाना होगा। ऑल राइट, मेरे को समझ में आ चुका है। तो हम लोग अगर इसको इधर कहीं पर बनाएं, I think मुझे लगता है कि एक ना डेडिकेटेड मैं यहाँ पर बना लेता हूँ इन लोगों के लिए, और एक मैं बनाता हूँ यहाँ कहीं पे।
I think यहाँ पे, हाँ, तो ये यहाँ तक लोगों को सर्व कर रहा है। अभी हमारे जो लोग हैं थोड़े से खुश और ज़्यादा होंगे। लैक ऑफ एंटरटेनमेंट, तो एंटरटेनमेंट के लिए अभी हमारे पास ज़्यादा कुछ है नहीं, हम लोग इसको देखेंगे बाद में। फिलहाल अपना बजट देखना, हम लोग उन्नीस सौ पाँच डॉलर पर घंटे का भी लॉस में चल रहे हैं, जो कि हम लोग इसको पॉजिटिव में लाने की कोशिश करेंगे। मैंने प्लस थाउजेंड सोचा था, लेकिन इतना हो पाएगा नहीं हो पाएगा पता नहीं। फिलहाल यार मैं इस चीज़ को लेकर थोड़ा सा डाउट में हूँ कि हम लोग आउटसाइड में कनेक्शन तो हम लोगों ने कर लिया। अब एक बार देखें, अगर हम लोग इसकी ज़रूरत नहीं है ना, इसको अगर हम लोग हटा दें, यहाँ से हम लोग एक्सपोर्ट कर तो रहे ना इस वाले से। ऑलराइट, मुझे लग रहा है कि थोड़ा सा वेट करने के बाद वो शायद फिक्स हो जाएगा। मुझे एक और चीज़ यहाँ पर देखनी थी, मैंने यहाँ पर ना कनेक्शन किया था, तो क्या मुझे ये भी करना चाहिए यहाँ से, क्योंकि मैंने इसको किया था इसको नहीं किया था। I think मुझे ये भी कर लेना चाहिए। हाँ, मुझे लग रहा है अलग अलग कनेक्शन करने पड़ेंगे शायद। अभी हो चुका है। अब अगर हम लोग देखें यहाँ पे तो आउटसाइड वाटर एंड सीवेज, ये भी सेम चीज़ है। ठीक है, हम लोगों ने अभी कर लिया। अब शायद हम लोग अगर देखें, अभी हम लोग चल रहे हैं माइनस तेरह सौ अड़सठ डॉलर पर घंटे, माइनस वहीं चल रहे हैं यार। सिटी स्काईलाइन वन में हम लोग कितना जल्दी से पैसे कमाने लग जाते थे ना, बट यहाँ पे कम है थोड़ा सा। तो अभी हम लोग ऑलमोस्ट दस हज़ार डॉलर का पानी हम लोग एक्सपोर्ट कर रहे हैं, जो कि बहुत अच्छी बात है। हम लोग एक बार देखते हैं कि हमारा वाटर, अगर हम लोग पानी का कुछ और बना पाए ना, यहाँ पर अगर हम लोग देखें, एक तो ये प्रॉब्लम आ रही है यहाँ पे इन लोगों को कस्ट लैक ऑफ लेबर। तो मुझे लग रहा है ना कि यार हमको थोड़े से घर और सिटी, अपनी जो सिटी है उसको एक्सपेंड करना पड़ेगा, जिसको एक्सपेंड करने के लिए हम लोग यहाँ पे ग्रिड बनाना स्टार्ट करेंगे, इसको भी करेंगे। और बस ये विंटर सीजन ख़त्म हो जाए ना यार, मैं बहुत टाइम से वेट कर रहा हूँ इसका कि ख़त्म हो जाए अब, मुझसे नहीं सहा जा रहा। <laughs> ये वाइट वाइट मेरे को बहुत गंदा लग रहा है, मुझे चीज़ें क्लियर समझ ही नहीं दिख ही नहीं रही यहाँ पे। तो यहाँ पर हम लोगों ने ग्रिड बना रखा है थोड़ा बहुत, यहाँ पे कुछ कुछ हम लोग और चीज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे भी क्या हमको यार, मुझे ऐसा लगता है ना गाइज कि मुझे जो रोड है ये साइड से लेके आनी चाहिए थी, तो ये ज़्यादा बेटर लगता, एकदम कॉर्नर से। हम्म क्योंकि यहाँ पर घर बनाऊंगा वो अजीब लगेगा ना। हम लोग इसको फिक्स करते हैं अभी। और उसके अलावा यहाँ पे पहले मेरे को थोड़े बहुत ना यहाँ पे और मैं घर बना रहा हूँ, फटाफट से वो करते हैं कंप्लीट। uh, मुझे लगता है कि गाइस हमको ना यहाँ पर थोड़ी सी जो डिमांड है इसकी ज़्यादा बढ़ रही है, तो एक बार ये वाले घर बना रहा हूँ मैं। I think हमको पूरे में बना लेने चाहिए यहाँ पे, है ना, पूरे में बना लेते हैं ये वाले घर। तो शायद रेंट, वहाँ पर रेंट का भी इशू शायद जो सॉल्व नहीं हो रहा बहुत टाइम से, वो सॉल्व हो जाएगा। Not enough customers, तो ये हाई रेंट हाई रेंट का इशू आ रहा है इनको। मेरे को लग रहा है जो इस टाइप के घर है ना, इनका रेंट ज़्यादा हो रहा है। और सबसे बड़ी बात यह है कि लेवल इनका बढ़ चुका है, तो लेवल बढ़ने का मतलब तो यह है कि ज़्यादा यार इनका रेंट ज़्यादा हो रहा है। मुझे लग रहा है कि ये वाले घर शायद इनको अफोर्डेबल लगेंगे, लोग यहाँ पर शिफ्ट हो सकते हैं। और अभी मुझे ट्राई करना है कि किसी तरीके से ये जो रोड है ना, इसको इसको यहाँ से कनेक्ट करने की कोशिश करता हूँ इसमें। ऑलराइट, तो यहाँ पे ये हो चुका है। यहाँ पर हमारे एक छोटा सा पार्क वार्क कुछ आ सकता है, या फिर हम लोग देखते हैं कि हमारे पास और कुछ है क्या। छोटा सा ये पार्क मेंटेनेंस डिपो, ओ पार्क मेंटेनेंस डिपो भी हम लोग बना सकते हैं, जो कि ध्यान रखेगा। I think houses a maintenance office and a garage for vehicles, well maintained parks, और नॉइज पोल्यूशन लो है इसका, मेंटेनेंस व्हीकल दस, और तो ये काम की चीज़ें हम लोग बना सकते हैं इसको, ठीक है। तो लोग खुश हैं यहाँ पे। और एक सेकंड, ट्वीट्स आ रहे हैं थोड़े से लोगों के, वो पढ़ लेते हैं। और water and sewage handling capacity exceeds our own needs, so we are selling the excess capacity to our neighbours. ठीक है, अच्छी बात है। I I would really like to have a home here in the city but there are none available. <laughs> Oh okay okay, this city has the best internet connection ever, can download everything I ever wanted. तो लोग खुश भी हैं और कुछ लोग का घर का इशू आ रहा है जो कि मैं सॉल्व करने की कोशिश कर रहा हूँ। अभी हमको वापस से ना गाइज, इस साइड तो मैंने ये वाले घर बना लिए, ये एक छोटा सा घर किसने बना लिया बीच में। अब हमको वापस से ये वाले घर बनाने हैं, लो डेंसिटी वाले, ठीक है। तो हम लोग अब यहाँ पर इसको बनाने की कोशिश करते हैं। ये बना रहा हूँ मैं और ये शायद री, रिजोन हो जाएगा और यहाँ पे लोग अपने घर बना लेंगे तो एकदम परफेक्ट रहेगा। ऑल राइट, तो यहाँ पर घर बनने स्टार्ट हो रहे हैं। थोड़े थोड़े अलग घर बन रहा बना रहा हूँ, थोड़े से अलग घर बना रहा हूँ। और डिमांड अभी वापस जा रही है, कमर्शियल डिमांड जोन की डिमांड थोड़ी सी बढ़ रही है। तो यहाँ पर हम लोग एक कमर्शियल टाइप का वो हब सा बना सकते हैं ना, मतलब यहाँ पर कमर्शियल जोन बहुत अच्छा लगेगा मुझे ऐसा लग रहा है। तो उसके लिए हमको ना एक रोड क्या और चाहिए होगी, या एक हम लोग रोड छोटी सी यहाँ से लेके आ सकते हैं, है ना। यहाँ पर बना लिया हम लोगों ने। और अब अगर हम लोग बनाए, यार इससे ग्रिड और ख़राब हो गया क्या? मुझे लगा कि इससे ग्रिड सही होगा, लेकिन मुझे लग रहा है और ख़राब हो गया था इससे ग्रिड। हाँ ठीक है, कोई बात नहीं, हम लोग जितने बन पा रहे हैं उतने ही बनाते हैं यहाँ पे कमर्शियल बिल्डिंग्स। तो ट्राई करूँगा कि साइड में इस साइड को उनका फेस रहे, ताकि इनका फेस इस साइड को रहे, और यहाँ पर जो लोग हैं और यहाँ पर जो लोग हैं यहाँ पर इनका फेस हो जाएगा। चलिए थोड़ा बहुत यहाँ पर बन जाएंगे। हमारी कमर्शियल डिमांड ऑलमोस्ट नीचे चली जा चुकी है और वापस से हमको अपनी सिटी बहुत ज़्यादा एक्सपेंड करनी पड़ेगी। वापस से डिमांड बढ़ रही है लो डेंसिटी रेसिडेंशियल हाउसेस की और मीडियम डेंसिटी, और हमारा इंडस्ट्री डिमांड थोड़ी बहुत बढ़ रही है लेकिन ठीक ठाक है। उसके अलावा ऑफिस की डिमांड ज़्यादा नहीं है अभी। तो अब अगर हम लोग देखें एक बार, अभी हम लोग कितना माइनस माइनस दो हज़ार पे चल रहे हैं हम लोग अभी वैसे। हम्म एक बार देखते हैं कि क्या चल रहा है अभी। इलेक्ट्रिसिटी वाला क्या अपडेट हुआ, देखो चार लाख इक्कीस हज़ार डॉलर का हम लोग इलेक्ट्रिसिटी एक्सपोर्ट कर रहे हैं। अब मुझे नहीं पता कि मैंने वो चीज़ सही करी है या फिर गलत करी है जो चीज़ मैं आपको दिखा रहा था। एक बार अगर देखें यहाँ पर हम लोग कि हमारी जो चीज़ें हम लोगों ने बना रखी है किस तरीके से काम कर रही है। तो सबसे पहले इसका देखते हैं। इसमें हमारे बाईस एम्प्लॉई चाहिए और बाईस के बाईस एम्प्लॉई काम कर रहे हैं, तो एकदम अच्छे तरीके से काम कर रहा है ये तो हमारा। चलिए अभी हम लोग कोल पावर प्लांट का देखते हैं। यहाँ पर हमारे दस एम्प्लॉई हैं, दस के दस काम कर रहे हैं और बाईस मेगावाट इलेक्ट्रिसिटी हम लोग यहाँ पर बना रहे हैं। यहाँ पर हम लोग ज़्यादा बना रहे हैं, एक सौ चौंसठ मेगावाट। ऑलराइट, तो अगर हम लोग एक बार मेरे को देखना है कि ग्राउंड वाटर हमारे पास और कहाँ कहाँ पे है, हम लोग इधर कहीं पे भी बना सकते हैं एक, और यहाँ पे एक टाइल बाय करके यहाँ पे भी बना सकते हैं हम लोग। कॉस्ट ज़्यादा आ रही है ना, जितना हम लोग कमा रहे हैं उससे ज़्यादा आ रही है उसकी कॉस्ट। खैर अभी हम लोग माइनस सत्रह सौ पे हैं, मुझे लग रहा है कि धीरे धीरे करके हम लोग शायद जो पॉजिटिव में आना होगा आ जाएंगे। एक रुपये भी, एक डॉलर भी अगर हम लोग पॉजिटिव में आ गए ना, बहुत बड़ी बात होगी। हम लोग अभी अपनी सिटी को भी हैंडल कर रहे हैं और ट्राई कर रहे हैं कि किस किस चीज़ से हम लोग पैसा कमा सकते हैं। थोड़ा सा वेट करते हैं, हम लोग अपनी सिटी को ग्रो होने देते हैं, उसके बाद वापस से हमको एक कमर्शियल जोन, रेसिडेंशियल जोन बनाना है। उसके लिए मैं थोड़ा सा जायजा ले रहा हूँ कि हम लोग किस तरीके से बनाए हैं अभी। ओके गाइस, तो अभी यहाँ पे एक और चीज़ हम लोग कर सकते हैं। आ, मैं सोच रहा हूँ कि ना यहाँ पे अभी अपनी डिमांड तो बढ़ रही है, उसको हम लोग बाद में देखते हैं। कमर्शियल डिमांड भी बहुत बढ़ रही है। यहाँ पर ऑलरेडी घर दुकानें बन रखी है। यार यहाँ वाले पार्ट में दुकान बनी नहीं, एक सेकंड में इसको भी जोन कर, ओ ओके, कहाँ से बनेगा, <laughs> किस साइड को मूव करेगा बंदा, इस साइड को। अब जाके यहाँ पर बनेगी, थोड़ी सी डिमांड डाउन जाएगी इसकी। यहाँ पे ना मैं सोच रहा हूँ कि हम लोग डिस्ट्रिक्ट वाला हमारे पास ये आ चुका है, तो हम लोग इसको करके कुछ फ़ायदा उठा सकते हैं इसका। एक बार चेक कर रहा हूँ मैं, यहाँ पे हम लोग इसको लगा रहे हैं। पहले पेंट करने का कुछ ऑप्शन होता था, अभी थोड़ा सा अलग हो गया। हम लोग इतना कुछ इसको एक अलग डिस्ट्रिक्ट कर लेते हैं। ऑलराइट, तो रोजवुड स्क्वायर इसका नाम हो चुका है। और अगर हम लोग अब जाके इसमें क्लिक करें तो यहाँ पर ना हमारे पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं। तो यहाँ पर अभी हमारे पास एक तो डिटेल हमको पता चल रही है कि कितने लोग रह रहे हैं यहाँ पे, एवरेज वेल्थ कितने कम, एवरेज वेल्थ दिखा रहे हैं, एम्प्लॉय कितने हैं यहाँ पे, और अनएजुकेटेड तेरह लोग हैं यहाँ पे, पुअरली एजुकेटेड कितने लोग हैं, सारी चीज़ें हमको दिखा रहा है। उसके अलावा लोकल सर्विसेज यहाँ पर अभी हमारे नो सर्विस असाइंड, अभी हम लोगों ने कुछ ज़्यादा कुछ कर नहीं रखा। अब हम लोग यहाँ पे ना सबसे पहले energy consumption awareness, citizens are advised to pay attention to the usage of electricity electronic devices, electronic electricity consumption is reduced by five percent. ये हम लोग कर लेते तो ये लोग थोड़ा सा कम बिजली यूज़ करेंगे, इनको थोड़ा सा नॉलेज होएगा, अवेयरनेस फैला रहे हैं हम लोग। उसके अलावा एक और चीज़ थी यहाँ पर काम की चीज़, citizens are in the area are encouraged to recycle, this will reduce the amount of used resource but decrease free time. या टाइम तो रोड साइड पार्किंग फी, एक एक सेकंड एक सेकंड मैंने देखा है ये लोग रोड साइड में गाड़ियां पार्क करके खड़े हो रहे हैं यहाँ पर। ये देखो ये देखो, ये सारी गाड़ियां पार्किंग में लगा रखी हैं, इसका हम लोग इनसे पैसे चार्ज करेंगे। तो रोड साइड पार्किंग फ़ी हम लोग ले रहे हैं। हम लोग का अभी ना अभी हम लोग माइनस सोलह सौ पर चल रहे हैं। उसके अलावा speed bumps, reduce the speed of vehicle dividing driving within the district, this lowers the chance of accident and brings noise pollution down. ओ एक सेकंड, नॉइज पोल्यूशन है भी यहाँ पे, एक बार चेक करूँ जरा। यहाँ पर उतना कुछ खास नॉइज पोल्यूशन है नहीं, यहाँ पर हम लोग इस चीज़ को कर सकते हैं। फिलहाल मैं इस वाले पार्ट को भी एक डिस्ट्रिक्ट ही कर रहा हूँ अभी फिलहाल, है ना, इतना हम लोग इसको करते हैं। तो यहाँ से हम लोग इसको डिवाइड करते हैं। और तो वैली टाउन इसका नाम है, नाम वाम मैं अभी इतना ज़्यादा चेंज नहीं कर रहा हूँ। सबसे पहले इनको भी यही सेम चीज़ मैं बोलता हूँ, ये अभी छोड़ रहा हूँ मैं। रोड साइड पार्किंग फ़ी हम लोग इनसे भी लेते हैं, और स्पीड बम्प अगर हम लोग कम करें तो नॉइज़ पोल्यूशन यहाँ पे थोड़ा बहुत तो है, उतना ज़्यादा वैसे है नहीं देखा जाए तो। इस साइड को है कमर्शियल जोन में, बट हम लोग फिर भी इसको कर लेते हैं। अगर लगेगा कि सही नहीं कर रहा है तो हम लोग इसको बाद में हटा सकते हैं। फिलहाल हम लोग ये कर सकते हैं। मुझे ना एक एक चीज़ ये भी देखनी थी, अगर हम लोग इलेक्ट्रिसिटी का देखें तो हम लोग जो इंपोर्ट कर रहे हैं ना, हमारी पूरी सिटी में बिजली यहाँ से आ रही है। इसकी एक बार मैं देख रहा हूँ कि मंथली अब छः हज़ार डॉलर पर मंथ है इसका। अगर हम लोग इसको छोड़ दें यहाँ पे, मतलब हम लोग यहाँ से अगर इम्पोर्ट ना कराएं इलेक्ट्रिसिटी, तो इसको फ़िलहाल के लिए मैं एक बार ना बंद करके देख रहा हूँ, देखते हैं एक बार, क्योंकि इसकी ज़रूरत है नहीं हमको, फिर इंपोर्ट कराने की ज़रूरत नहीं है ना, तो थोड़ा पैसा हम लोग बचा पाएंगे, जो इंपोर्ट का पैसा है वो भी, और इसका जो अपकीप है छः हज़ार डॉलर पर मंथ वो भी हम लोग बचा पाएंगे। तो देखते हैं कि अभी हम लोग चल रहे हैं, थोड़ा सा इसको फास्ट फॉरवर्ड कर रहा हूँ। अगर इलेक्ट्रिसिटी का कुछ प्रॉब्लम वैसे नहीं आएगा, क्यों आएगा यार, हम लोग तो सिर्फ एक्सेस वाले को कर रहे हैं ना। पहले हम लोग अपने सिटीजन्स को इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड कर रहे हैं, उसके बाद जो बच रही है उसको हम लोग बाहर कर रहे हैं। ओ हमारे पास लैंडमार्क्स आ रखे हैं अभी कलेक्शन, Grand hotel, a towering monumental hotel with a classic design that stood test of time. और हमारे पास एक बोटेनिकल गार्डन आ रखा है, इनको बनाने के लिए अभी हमारे पास जगह भी तो नहीं है कहीं पे। इनको ना अच्छी जगह में प्रॉपर तरीके से बनाना होगा। अभी मैं इनको नहीं बना रहा हूँ, मैं अभी खर्चे कम करने की कोशिश कर रहा हूँ। माइनस चौदह सौ चौबीस डॉलर पर आवर वापस से हम लोग जा चुके हैं। क्यों यार, इनको पुलिस का कुछ आ रहा है, पुलिस का मैंने ऑलरेडी बना तो रखा है, कवर हो रहा है पूरा, गाड़ियाँ भी चल रही है अच्छी खासी। यहाँ पर मुझे लगता है कि इस जगह पर भी एक बनाना चाहिए शायद पुलिस स्टेशन, तो यहाँ पर भी गाड़ियाँ चलने लग जाएगी। हम लोग आ, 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 एक काम कर सकते हैं, एक काम कर सकते हैं, यहाँ पे इसको अपग्रेड कर सकते हैं। More space for police vehicles. हाँ एक सेकंड, यहाँ वाला नहीं, यहाँ वाला नहीं, यहाँ प्रॉब्लम आ रही थी ना उनको I think, यहाँ पे। हाँ इसको हम लोग अपग्रेड करके, ऑलराइट। एक सेकंड, ये लोग डिसलाइक क्यों कर रहे हैं? <laughs> इनको पसंद नहीं आ रहा क्या? इससे नॉइज़ पोल्यूशन हो रहा होगा थोड़ा बहुत। Patrolling, police car vehicles in use, patrolling में चल रही गाड़ियाँ। अभी मुझे लगता है कि अब नहीं आना चाहिए। आ, इसको हम लोग साइड में इस वाली रोड में कर सकते हैं, तो अभी फिलहाल के लिए इसको झेलना पड़ेगा इन लोगों को। नॉइज़ पोल्यूशन वगैरह कितना हो रहा है एक बार वो चेक कर लेते हैं। थोड़ा बहुत है यार, इतना बेयर कर सकते हैं ये लोग। तो गाइस मैं ये सोच रहा हूँ कि ना यहाँ पे हम लोग एक जियोथर्मल और बना लें, या फिर एक काम करते हैं पहले ना उसको अपग्रेड करके देखते हैं, क्योंकि वहाँ से भी हमको फ़ायदा होने वाला है। तो इस वाले को हम लोग अपग्रेड करते हैं। हमारे पास यहाँ पर दो ऑप्शन है, allow for new power line to be built from the plant. नहीं ये तो हमारे काम का शायद नहीं है, इसकी ज़रूरत नहीं है हमको, तो हम लोग ये बना सकते हैं। दो लाख पचास हज़ार binary cycle allow the plant to use lower geothermal temperature which increases power output. लेकिन कितना ये तो हमको पता नहीं है, जीरो से पचास तक बढ़ सकती है। अंदर पावर लाइन कलेक्शन, यार ये भी उतना नहीं है, <laughs> समझ में नहीं आ रहा, महंगा पड़ रहा है हमको, बट क्या हमको ये कर लेना चाहिए अपग्रेड? इसको कर लिया अपग्रेड। अब थोड़ी देर में देखते हैं कि हम लोग कितना, अभी माइनस तीन हज़ार पर चल रहा है, लेकिन थोड़ी देर में शायद ये फिक्स हो जाएगा। और बाकी सब कुछ अभी हमारा सही चल रहा है। हम लोग ना आ नहीं पाए अभी तक, हम लोग पॉजिटिव में नहीं आ पाए, तो उसका हम लोग को देखना होगा कि हम लोग किस तरीके से कर सकते हैं। यहाँ पर कुछ अपग्रेड्स हैं, यहाँ पर कोई अपग्रेड वगैरह तो है नहीं वैसे। ओह फाइनली <laughs> हम लोगों ने, एक सेकंड, एलिमेंट्री स्कूल का कुछ आ रहा है, मुझे को लग रहा है कि यार आ, शायद हमको थोड़ा सा इसका बजट बढ़ाना पड़ेगा, लेकिन हम लोग पॉजिटिव में तो आ रखे हैं किसी भी तरीके से। सेवेंटी परसेंट कर रहा हूँ एक बार इसको मैं, इसको छोड़ते हैं। अभी एजुकेशन का कोई इश्यू तो नहीं आ रहा है इन लोगों को। It doesn't feel safe. यार ये किसको दिक्कत हो रही है बार बार बाहर जाने में कि उसको इतने पुलिस वाले तो मैंने खड़े कर दिए। अगर देखा जाए तो देखो कितनी पुलिस की गाड़ियाँ घूम रही हैं यहाँ पे। अभी कौन हो, एक सेकंड, किसने ट्वीट किया मैं एक बार फट से देख रहा हूँ उसके घर। यार इसको हम लोग कैसे टैकल करें जो, जो ये लोग ट्वीट कर रहे हैं ये सब चीज़ें। फिलहाल अगर हम लोग देखें तो हम लोग छह सौ सोलह डॉलर पर घंटे का भी हम लोग पॉजिटिव में चल रहे हैं, जो कि बहुत सही चीज़ है। हम लोग पता नहीं कब से काम कर रहे हैं, बहुत मेहनत लगी है, लेकिन हम लोगों ने काफ़ी कुछ चीज़ें करी हैं आज, जिसकी वजह से ये सब चीज़ें हो पा रही है। अभी हम लोग अगर देखें एक बार वाटर का कितना हम लोग कितना एक्सपोर्ट कर रहे हैं, तो चौदह हज़ार हो चुका। तो यार उसको जो हम लोगों ने उसको वो करा ना अपग्रेड, उसका फ़ायदा हमको हो रहा है। अभी हम लोग गार्बेज से भी इलेक्ट्रिसिटी वगैरह कर सकते हैं। मैं एक बार देख रहा हूँ यहाँ पे गार्बेज वाला, आ, हमारे पास कुछ तो ऑप्शन था, एक बार यहाँ पर अगर चेक करें हम लोग, मैं ना अभी चीज़ें अनलॉक नहीं कर रहा हूँ ज़्यादा, बट हमारे पास है एक ऑप्शन यहाँ पे, तो बर्न्स गार्बेज ये वाला हम लोग कर सकते हैं। अब अगर हम लोग इसको बनाए कहीं पे गार्बेज वाला, ये अपकीप कितना है इसका, नहीं आ, अभी बनाने के लिए हमारे पास पैसे भी नहीं है इसको यार, हमारे पास पैसे तो नहीं है। और साथ ही इसका अपकीप अगर देखें हम लोग मंथली एक लाख डॉलर है, इससे हम लोग फ़ायदा उठा सकते हैं, बट अभी हम इसको बना नहीं सकते अनफॉर्चुनेटली। हम्म तो हम लोग अगर इसका बजट बढ़ाएं तो दो सौ चौदह मेगावाट, मैं ना वही सोच रहा था कि अगर हम लोग यहाँ पे ना एक और पावर प्लांट बना लें, कहाँ पर था इस साइड में, I think कहीं पर था, एक बार चेक कर रहा हूँ मैं। पावर प्लांट से हम लोग बहुत सारी बिजली एक्सपोर्ट कर सकते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पर रोड भी है और ये जो साइड है यहाँ से हम लोग एक रोड लेके आ सकते हैं। ऑलराइट, तो यहाँ पर हम लोग एक और बना सकते हैं। अभी कितना खर्चा आएगा उसमें ये देखना होगा। तो हमारे पास है यहाँ पर जियोथर्मल पावर प्लांट, इसको बनाने को पैसे हैं मेरे पास? नहीं नहीं मेरे पास पैसे ही नहीं है ना अभी, सात लाख पचास हज़ार डॉलर अभी हमारे पास पैसे नहीं है। तो लोन भी मैं अभी उठाना नहीं चाह रहा हूँ क्योंकि मैं और किसी चीज़ में पड़ना नहीं चाहता। हम लोगों ने ऑलरेडी कर लिया, बट हम लोग फ्यूचर में यहाँ पे एक और बना सकते हैं और उसको हम लोग बाद में देख सकते हैं। फिलहाल यहाँ पर हम लोग एक इसको ऐड कर लेंगे, तो इस हिसाब से हम यहाँ पे एक और जियोथर्मल बना सकते हैं। हम लोगों ने इम्पोर्ट ख़त्म कर लिया यहाँ से, ये अभी हमारा एक ही चल रहा है और हमारा अच्छा चल रहा है। हाँ ये बिल्डिंग, मेरे को ये बिल्डिंग देखनी थी कि ये कैसी दिख रही है। ये बिल्डिंग लग तो बहुत अच्छी रही है वैसे यार। और तो डिमांड वापस से कम हो रही है और हमारा अभी पॉजिटिव में चार सौ नब्बे चल रहा है। वापस इसको नेगेटिव में नहीं लाना है किसी भी हाल में, अच्छे से काम करना है। और यहाँ पर जो सिटी हमारी बनेगी ना ये वाली, थोड़े अच्छे घर इसमें बनेंगे, अलग अलग टाइप के घर बन रहे हैं। मैंने जो जगह छोड़ी है ना, कुछ कुछ घर मेरे को तोड़ के आ, इन लोगों ने उल्टे सीधे बना रखे हैं यार। मैंने जोनिंग कैसे कर रखी थी, मैंने जोनिंग भी यहाँ को नहीं कर रखी थी ना, तो उन्होंने ना इधर को मुँह कर दिया। अब अगर मैं यहाँ पर जोन करूँ तो ये कुछ बनेगा नहीं यहाँ पर, क्योंकि खाली जगह इतने से में कुछ बनने वाला है नहीं। कमर्शियल भी हम लोग अगर यहाँ पर बनाने की कोशिश करें तो शायद इतने में कमर्शियल भी नहीं बनेगा, ट्राई कर सकते हैं, बट नहीं मुझे नहीं लगता कि कमर्शियल बनेगा इतने में। हम लोग यहाँ पर ट्री वगैरह लगा सकते हैं और क्या कर सकते हैं, इनको हम लोग घरों को बाद में देख सकते हैं। यहाँ पर हम लोग कुछ पार्क वार्क और बना सकते हैं। इसको मैं डायरेक्ट ना अभी कनेक्ट नहीं कर रहा हूँ, बट हम लोग जैसे ये रोड हमारी प्रॉपर तरीके से बन जाएगी, ये एक जो नीचे से रोड जा रही उतनी अच्छी अभी मेरे को नहीं लग रही, हमको थोड़ा सा इसको और अच्छा करना होगा। ज़्यादा ही टर्न वन से हो रही है ना, थोड़ा सा इसको स्ट्रेट ले जाके यहाँ से ऐसे ले जाके हम लोग ऐसे कर सकते हैं। हाँ एक सेकंड एक सेकंड, एक यहाँ पर ना ट्रैफिक हो रहा था कहीं पे इस जगह पे, तो क्या वो अभी सॉल्व हो चुका है? अरे बाप रे, ये तो स्मूथ हो चुका है। यहाँ पर ट्रैफिक का इशू आया था तो मैंने कुछ नहीं करा था, मैंने बस ये जो हाईवे है इसको कंटिन्यू करा था और इस हाईवे को मैं यहाँ से एक यहाँ पर राउंड अबाउट बनाया था और ये जो हाईवे है इसको मैं बाहर आउटसाइड वर्ल्ड में कनेक्ट कर दिया और ये लोग आराम से जा रहे हैं यहाँ पे। तो फिलहाल हमारा सब कुछ एकदम परफेक्ट तरीके से चल रहा है, पूरी सिटी अच्छे से चल रही है। हम लोग पॉजिटिव में आ गए और सब कुछ प्रॉपर तरीके से चल रहा। तो फिलहाल इसी के साथ आज का एपिसोड यहीं पर खत्म करते। आप लोगों के पास कोई सजेशंस हो, और मेरे को पता है जो फार्मिंग वगैरह है हम लोग नेक्स्ट एपिसोड में वही करने वाले हैं, उसके लिए अगर हम लोग प्रॉपर तरीके से लैंड बाय करेंगे और वो सब करेंगे। बाकी सिटी को डिजाइन करने के लिए कोई और सजेशंस हो और क्या क्या हमको बनाना चाहिए वो हो तो आप लोग कॉमेंट करके जरूर बताना। फिलहाल आज का एपिसोड यहीं पर खत्म करते हैं, मिलते हैं आप सभी लोगों से नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए बाय।